यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल कोटा के तीन दिवसीय दौरे पर है। इस दौरान मंत्री शांति धारीवाल ने कोटा शहर में तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा की लागत से चल रहे विकास कार्यों का शिलान्यास किया। तो वही कोटा में 45 प्लस आयु वर्ग के लोगों के लिए 19,000 कोरोना vaccine की व्यवस्था हुई है, लेकिन 18 प्लस के आयु वर्ग के लिए अभी तक vaccine की कोई व्यवस्था नहीं हुई है। हमारे संवाददाता की ये रिपोर्ट देखिए।
युवाओं के लिए कोटा को मिली है उन्नीस हजार डोज, मगर सबसे बड़ी बात यह है कि युवाओं को पिछले हफ्ते से लेकर अभी तक कोई डोज नहीं लगी है। बात की जाती है अठारह प्लस के जो युवा हैं उनको डोज लगाने की, मगर कोटा के तमाम टीकाकरण केंद्रों पर देखा जाए तो यहाँ पर जो युवा हैं उनके लिए टीकाकरण की कोई व्यवस्था नहीं है। बात की जाए अगले सात दिनों की तो सात दिनों तक भी यहाँ पर युवाओं के टीकाकरण के लिए कोई व्यवस्था मौजूद नहीं है। साथ में टीकाकरण की स्थिति भी देख सकते हैं, यहाँ पर 45 प्लस के जो आयु वर्ग के जो लोग हैं उनके लिए टीका लगाया जाना है, मगर अभी तक टीका लगाने के लिए लोग तो यहाँ पर साफ तौर पर तस्वीरों पे देख सकते हैं खड़े हुए हैं, मगर यहाँ पर कर्मचारी अभी तक मौजूद नहीं है। कर्मचारियों की इस परेशानी को लेकर लोग सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करते हुए दूर खड़े हुए हैं, मगर कहीं ना कहीं जो अस्पताल प्रशासन है वो अभी तक भी पूरी व्यवस्था नहीं कर पाया है। सबसे बड़ी बात यह है कि युवा वो वर्ग है जो युवाओं को बाजार जाना पड़ता है और बड़ी जिम्मेदारी का निर्वाह करना पड़ता है। तो साथ में सबसे बड़ी बात है कि vaccine के लिए युवाओं के लिए vaccine अभी नहीं है और युवाओं को vaccine के लिए अभी लंबे इंतजार की आवश्यकता है। साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर कोटा जो शहर की और कोटा ग्रामीण की बात की जाती है तो कोटा ग्रामीण के लिए यहाँ पर अब तक मात्र 11 प्रतिशत ही टीकाकरण युवाओं को हुआ है। साथ में तेरह लाख छत्तीस हजार में से सिर्फ चार लाख सत्यासी हजार लोगों को vaccine लगी हुई है और युवाओं को पिछले एक हफ्ते से अभी तक कोटा शहर में टीका नहीं लगा है। अगर बात की जाए जिला प्रशासन की और जो सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है उसके अनुसार अभी एक हफ्ते और युवाओं को टीकाकरण से दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर युवाओं के लिए जो सप्लाई है अभी पूरी तरह नहीं हो पा रही है। चार माह हो गए हैं मगर टीकाकरण ने अभी तक रफ्तार नहीं पकड़ी है। सबसे कम टीकाकरण की सूची में यदि नाम लिया जाए तो युवाओं का नाम है और युवाओं के नाम के साथ ही यहाँ पर युवाओं को टीकाकरण कोटा शहर में बिल्कुल ना के बराबर हो रहा है। कैमरामैन विक्रम सिंह चौहान के साथ राजेंद्र भारद्वाज, इंडिया न्यूज।